हाई गाईज एर क्रोथ ओयल के लिए मैं लूंगी करी लीव, मेथी के दाने और लो फ्लेम पे हम इसे तवे पे रोस्ट कर लेंगे 5-7 मिनित के बाद ये कुछ ऐसा देखेगा अब इसे ब्लेंडों में ब्लेंड करेंगे अब हम लेंगे कोई भी अच्छा कोकोनट और फ्लेम हमी रखनी है लो पाउडर मिक्शे को इसमें आड कर देंगे लो फ्लेम पे 5-7 मिनित रखेंगे और इसे चान लेंगे इसी भी खाली कंटेनर में आदा कोकोनट और आदा बना तेल मिक्स करेंगे